darr ek ehsaas में आपका स्वागत है। इस चैनल पर आपको सुनने को मिलती हैं डरावनी और सच्ची भूतिया कहानियाँ। तो अगर आपको ऐसी ही वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अब बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर। हेलो दोस्तों, मेरा नाम आर्थर है और मैं लंदन शहर में रहता हूँ। मेरी उम्र पंद्रह साल है और मैं हाई स्कूल में पढ़ता हूँ। आज मैं आपको पिछले साल की उन घटनाओं की जानकारी देना चाहता हूँ जो मेरे साथ घटी थी। ये ऐसी घटनाएं हैं जिसे सोचकर मैं डरता भी हूँ और अचंभित भी हो जाता हूँ। मुझे नहीं पता आप इसे सुनेंगे तो कैसा महसूस करेंगे, लेकिन मेरे लिए ये दुनिया की सबसे अलग घटनाएं थी। मैं शुरू से बताता हूँ। मैं हाई स्कूल में बहुत ही अच्छा स्टूडेंट हूँ और हमारा तीन जनों का एक ग्रुप है जिसमें मैं हूँ, थॉमस है और सेलिना है। हम तीनों स्कूल में भी बहुत ज़्यादा मस्ती किया करते और हमारे घर भी एक दूसरे से करीब ही थे, इसलिए हम सारा दिन मस्ती करते ही रहते। स्कूल से आकर कभी हम पीछे वाले जंगलों में घूमने चले जाते तो कभी सड़कों में नए नए रास्ते ढूंढते रहते। हमें रहस्यमय जगह ढूंढना बहुत ज़्यादा पसंद है, इसीलिए हम ऐसे ऐसे घरों में जाते जिसमें भूत प्रेत होते हैं। हमें तो कभी नज़र नहीं आए, लेकिन लोग कहते हैं वहाँ जो भी जाता है जिंदा नहीं रहता। हम ऐसे डरावने और भूतिया घरों में कई बार जा चुके हैं और अब भी जिंदा हैं, तो आप समझ सकते हैं वहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होगा। हमारी क्यूरोसिटी धीरे धीरे बढ़ती ही जा रही थी और हम इसी तरह लंदन की पुरानी सड़कों में घूमते रहते। हम तीनों के पास एक एक साइकिल है जिसके सहारे हम लंदन में दूर दूर तक पहुंच जाते हैं। पुरानी जगहों को ढूंढते ढूंढते हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आता है और उस जंगल में एक छोटा सा घर भी हमने बनाया हुआ है जिसके बारे में ज़्यादा लोगों को नहीं पता। यहाँ पर पेड़ बहुत घने हैं और एक पेड़ पर हमने इस तरह से रास्ता बनाया है कि उसके ऊपर चढ़ा जा सकता है। हमने सीढ़ियाँ बनाई हुई हैं और ऊपर जाकर छोटा सा घर बनाया है। यहाँ हम तीनों छिप सकते हैं। कभी-कभी जब यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होती है और ठंड हो जाती है, हम इस छोटे से घर में आकर छिप जाते हैं। लकड़ियों को इकट्ठा करके हमने काफ़ी पैसे जोड़कर इस घर को बनाया जिसके बारे में कोई नहीं जानता। नीचे से हमने इस तरह से टहनियाँ बिछाई हुई हैं, नीचे से कोई उसे देख नहीं सकता है और बाकी का सारा काम पेड़ों ने कर दिया है। एक ऐसा घर जिसे और दुनिया नहीं जानती, सिर्फ हम तीनों के लिए है वो।
लेकिन सब कुछ बदलने वाला था। हमारे लिए ये ग्रुप सबसे प्यारा था, लेकिन थॉमस अब कुछ अजीब सी हरकतें करने लगा था। वो अब ये कहता कि मुझे कहीं दूर जाना है, मैं काफ़ी समय बाद ही आऊँगा, लेकिन हम उससे कहने लगते कि उसे दूर क्यों जाना है तो उसका कोई जवाब नहीं आता। वो यहाँ अकेले रहा करता था और उसके अंकल और आंटी भी यहाँ रहते थे। उसने कभी भी अपने मम्मी पापा के बारे में नहीं बताया और वो कहाँ से आया है उसने ये जानकारी भी हमें कभी नहीं दी थी। लेकिन अब वो जाने की बातें कर रहा था तो हमें काफ़ी बुरा लग रहा था। हमारा ग्रुप टूटने वाला था और वो ज़्यादा चीज़ें नहीं बताता, जैसे गुमसुम सा रहता। हम उससे पूछते आखिर वो कहाँ जाने वाला है, क्योंकि एक दिन हम उसे ढूंढ ही लेंगे, वहाँ तक पहुँच ही जाएंगे। लेकिन वो कहता मैं जब जाऊंगा कुछ बताकर नहीं जाऊंगा और वापस आने के चांस बहुत कम होंगे। एक दोस्त को खोना बहुत बुरा लगता है और उस रात हमारी लड़ाई भी हुई थी। उसी लकड़ी के घर में हम तीनों लड़ रहे थे और थॉमस को मना रहे थे कि वो ना जाए, लेकिन उसका कहना था कि मुझे कभी ना कभी जाना ही होगा, मैं और कुछ नहीं कर सकता। वो यहाँ से सामान समेट रहा था। हमने अपना ज़रूरी सामान यहाँ पर छिपा कर रखा हुआ था जिसे कोई चुरा तक नहीं सकता था, लेकिन अब वो धीरे धीरे ये सामान यहाँ से ले जा रहा था। हम उससे कह रहे थे ऐसा सामान वो यहीं छोड़ जाए क्योंकि बाद में उसे वापस आना ही है, लेकिन वो हर सामान ले जा रहा था, अपनी वो प्राइवेट डायरी भी। उस डायरी में वो क्या-क्या लिखता हम कभी समझ नहीं पाते। वो इसे कोड्स में लिखता जिसे डिकोड करने की कोशिश हमने कई बार की, लेकिन हम उसे डिकोड नहीं कर पाए। वो हमेशा कुछ ना कुछ अलग सी भाषा, अलग से कोड्स में लिखता रहता। शब्द तो वो इंग्लिश के थे, लेकिन फिर भी हमारी समझ में नहीं आते। हम बहुत लड़े उससे और वो वहाँ से जाना चाहता था। उसका बैग भी मैंने फाड़ दिया ताकि वो जा ना पाए। मैं उसे रोकना चाहता था, फिर भी वो वहाँ सामान लेकर निकल चुका था। वो सामान समेट कर वहाँ से निकल गया। फटे हुए बैग से सामान गिर रहा था और वो बार-बार उसे उठाता जा रहा था, लेकिन वो वहाँ से चला गया और हम भी बहुत ज़्यादा गुस्सा थे। क्यों वो हमें छोड़कर जा रहा है और वो कब जाएगा बता क्यों नहीं रहा। उस शाम हम घर तो आ गए, लेकिन हमारा मन उदास था और अगले दिन ही हमें थॉमस कहीं मिला नहीं। जब हम थॉमस के घर गए वहां कोई सामान नहीं था, सारा सामान ले जाया जा चुका था और हम उसे ढूंढते रह गए।
काफ़ी समय तक हम उसे ढूंढते रहे, उस लकड़ी के घर में भी गए, क्या वो हमारे लिए कोई मैसेज छोड़कर गया है, लेकिन उसने कोई मैसेज नहीं छोड़ा था। हमें नहीं पता था कि वो आज ही जाने वाला है, लेकिन वो कब निकल गया पता ही नहीं चला। लगभग दो दिनों तक हमें कोई खबर नहीं थी। हम आस पड़ोस पूछते रहे, लेकिन उन लोगों के बारे में किसी को पता नहीं था। तो किसी ने हमारे मन में भ्रम डाल दिया, यहाँ पर स्लीपर सेल भी आते हैं, वो आतंकवादी हो सकते हैं, उसकी जानकारी सबको होनी चाहिए। तो हम भी पुलिस के पास पहुंच गए। हमें लग रहा था कि उसके अंकल आंटी भी आतंकवादी हो सकते हैं जिन्होंने उस बच्चे को यहाँ पर फंसा कर रखा हो और वो जाने की बात कर रहा हो। हमने पुलिस को सब कुछ बता दिया और पुलिस भी उनकी सारी जानकारी खंगालने की कोशिश कर रही थी। लगभग पाँच दिनों तक पुलिस को भी कुछ नहीं मिला। वो समझ ही नहीं पाए कि वो परिवार कहाँ से आया था। इससे पहले ऐसी कंप्लेंट किसी ने नहीं की थी। वो अचानक गायब हो चुके थे। कहाँ गए? उन्होंने हर बस देखी, कैमरा चेक किए, उन्होंने ट्रेन की टिकट्स चेक की, एयरपोर्ट में भी पूछा, कोई भी इस शहर से बाहर गया ही नहीं था जो उनके जैसा दिखता हो। वो शहर के अंदर ही थे, लेकिन कहाँ गए? ये हमारे लिए कुछ अलग सा एहसास था, जैसे कोई शहर के बीच से गायब हो गया हो और वो जानता था वो जाने वाला है, लेकिन कैसे? क्या यहाँ कोई ऐसा राज है जो वो हमें बताना चाहता था लेकिन उसका मन घबरा जाता था? क्या उसके अंकल आंटी यहीं पर मौजूद हैं लेकिन वो हमसे दूर जाने की बात कर रहे थे? कैसे? उस दिन के बाद से हमने आस पड़ोस में भी पूछना शुरू कर दिया। हम लोगों से ये जानना चाहते थे कि थॉमस कहाँ गया है, क्या किसी ने उसे देखा है। जहाँ जहाँ तक हमारी पहचान थी हम पूछते जा रहे थे। हमें शक था कि वो शहर से बाहर नहीं गए, क्या वो जंगलों में चले गए? जंगलों में कहाँ चले गए? हमें इसकी जानकारी चाहिए थी और तभी हमारे दिमाग में वो पुरानी यादें आने लगी। थॉमस जब भी जंगल में जाया करता वो हमें पीछे रोक देता, वो आगे बढ़ जाता। इतनी ज़्यादा हिम्मत हम में उसी ने भरी थी। हम तो पहले भूतों से डरा करते थे, लेकिन वो जंगल के जब भी अंधेरे वाली साइड में जाता वो हमसे कहता, तुम उस पेड़ के पीछे छिप जाओ, मुझे आगे जाकर चेक करना होगा। और कभी-कभी वो अंधेरे से पेड़ों के पास खड़ा होता तो हमें एक काला सा लंबा सा आदमी नजर आता जिसका चेहरा हम देख नहीं पाते। वो काफ़ी गहरे काले रंग का नजर आता जिसकी आंखें दिखाई नहीं देती। हम उससे कहा करते, क्या वो भूत है? लेकिन थॉमस कहता, नहीं, ये आदमी जंगलों में रहता है, ऐसी पुरानी चीज़ें खाता है, मैं उसकी कभी-कभी मदद कर देता हूँ, डरो मत, भूत प्रेत नहीं होते।
जैसे ही ये बात हमारे दिमाग में घूमने लगी थी, हम सोचने पर मजबूर हो गए थे, क्या उसका रिश्ता उस आदमी से हो सकता है? और क्या वो आदमी सच में जिंदा था या वो इन जंगलों का कोई भूत था? हमने ऐसी भूतों की कहानियां बहुत बार सुनी हैं। इन जंगलों में लोगों को भूत दिखते हैं, लेकिन हम तो इसी जंगल में रहने तक लगे थे, हमें कोई भूत नजर नहीं आया। हम उसी लकड़ी के घर के आसपास ढूंढते जा रहे थे, उसके कोई निशान तो मिल जाएं, और हमें मिली थॉमस की वो डायरी, जिसे देखकर सेलिना भी हैरान सी थी। उसने कहा, इस डायरी को वो छोड़ नहीं सकता, कभी भी वो इस डायरी को अपने से दूर नहीं करता था। हमारा इतना अच्छा दोस्त था, फिर भी हमें ये डायरी नहीं देता था। वो इस डायरी को यहाँ कैसे छोड़ सकता है? तो मेरे दिमाग में आया, जब हमने उसका बैग खींचा था तो वो फट गया था, सामान गिरता जा रहा था। वो हर सामान को उठाकर फिर भी बैग में किसी तरह से फंसाने की कोशिश कर रहा था। वो सच में जल्दबाजी दिखा रहा था, जैसे उस दिन के बाद वो यहाँ नहीं रहने वाला। गलती से उससे वो डायरी गिर गई होगी और यही हमारे लिए सबूत था। पुलिस हमारी कोई मदद नहीं करने वाली थी क्योंकि उसके पास कोई सबूत थे ही नहीं। वो तो इस केस को बंद करने वाले थे कि कोई यहाँ से चला भी गया तो उनके लिए कोई परेशानी वाली बात नहीं। उन्होंने सारे कैमरे चेक कर लिए, बस स्टैंड चेक कर लिए, रेलवे स्टेशन चेक कर लिए, लेकिन कोई आदमी यहाँ से बाहर गया ही नहीं। तो उनका कहना था वो शहर में ही है, इसलिए वो केस बंद करने वाले थे। लेकिन हमारा दोस्त कहाँ गया था? वो हमसे बात तक नहीं कर रहा था और ज़िंदगी में कभी उसे इस तरह से परेशान नहीं देखा था। हमारी दोस्ती पाँच साल पुरानी थी। पाँच साल पहले वो यहाँ पर रहने आए थे, उससे पहले वो कहाँ रह रहे थे उन्होंने कभी जानकारी तक नहीं दी, हमने कभी पूछा ही नहीं। थॉमस से हमें इतना प्यार हो गया था, वो इतनी अच्छी बातें करता था कि हमें परेशानी महसूस हुई ही नहीं। आज उसकी डायरी हमारे हाथ लग गई थी, लेकिन क्या ये डायरी किसी काम की थी भी? क्या उसका इस्तेमाल हम कर भी सकते थे? हमें नहीं पता था। उसे डिकोड करना होगा तभी उसकी सारी जानकारी हमें मिलेगी, लेकिन उससे पहले हमें उस घने जंगल की तरफ जाना होगा जहां पर काला साया नजर आता है। वो काला इंसान, वो जिंदा है या मरा हुआ, हमें आज पता करना है। हमें उन्हीं गहरे इलाकों में जाना है और उससे बात तो करनी होगी। थॉमस अब दोबारा नहीं आएगा। वो यहाँ पर खाना देकर जाता था, शायद उसे कुछ पता हो या उसे निराशा मिलेगी, हमें नहीं पता था। लेकिन हमारी चाल उस जंगल की तरफ थी। वहाँ काफ़ी गहरे पेड़ हैं, इसलिए यहाँ अंधेरा ही रहता है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगों को भूत दिखते हैं और हम यहाँ पर सबसे ज़्यादा रहा करते थे, हमें कोई भूत नज़र नहीं आया।
ये थॉमस के कारण हुआ था। वो इतना बहादुर था, किसी चीज़ से नहीं डरता। जब से वो हमें मिला था हमारी सारी चीज़ें सही हो रही थी, जैसे उसे सब कुछ पहले से पता होता था। यहाँ अंधेरे में आगे बढ़ने में परेशानी हो रही थी, हमें डर लग रहा था। जब भी हम थॉमस के साथ होते हमें कभी डर नहीं लगता, लेकिन आज पहली बार डर का एहसास हो रहा था। और हमें पेड़ों के आसपास से आवाज़ें भी आ रही थी, जैसे कोई उनके पीछे छिपा हुआ हो। हम उन पेड़ों के पास जाते तो हमें कोई नज़र नहीं आता, लेकिन फिर भी वो आवाज़ें आती रहती जो पहले कभी नहीं आया करती थी। हम उसी बड़े से पेड़ के पास थे जिसके पास वो काला इंसान नज़र आता था। हम उस पेड़ के पास उसी तरह खड़े थे जैसे थॉमस यहाँ आता था, हाथ में डिब्बा लिए, उसमें खाना लेकर, और वहाँ पर वो काला इंसान आएगा। हम उसे आज पहली बार करीब से देख पाएंगे। हम यहीं खड़े थे, हमें दूर से कोई नजर आना शुरू हो गया। पीछे से थोड़ी थोड़ी रोशनी पड़ रही थी, हम उसे देख नहीं पा रहे थे, लेकिन उसका कद देखकर हम पहचान गए थे। सात फुट का इंसान था वो, उसे कोई भी पहचान सकता है, लेकिन उसे देखा हमने भी नहीं था। वो धीरे धीरे चलता हुआ हमारे करीब आ रहा था और हम उस डिब्बे को एक तरफ रख चुके थे। लेकिन जब वो हमारे करीब पहुंचा, हमारे पैरों तले जमीन खिसक गई। उसके पैर नहीं थे, उसका धड़ जैसे हवा में उड़ रहा था। दूर से कभी भी हमें ऐसा नज़र नहीं आता क्योंकि यहाँ पर झाड़ियाँ थीं और नीचे हम देख नहीं पाते थे। आज पहली बार उसे करीब से देख रहे थे, हमारे हाथ कांपने लगे थे। लेकिन ये सबसे डरावनी चीज़ नहीं थी। डरावनी चीज़ तो उसका चेहरा था जिस पर मांस नहीं था, सिर्फ एक खोपड़ी जिसके बीच लाल रंग की आंखें चमक रही थी। और इसे देखकर इतना डर लगा कि हमारे पैर कांपने लगे और हम पीछे को भागने लगे। वो डिब्बे में जो खाना था हम वहाँ छोड़ने आए थे और वो तो पलट चुका था, वो सारा खाना नीचे झाड़ियों में गिर चुका था। हम वहाँ से तेज़ी से भागते रहे और तब हमें पेड़ के आसपास काले साए नजर आए थे। पहली बार इस जंगल में हमें भूत प्रेत नजर आए और हम भागते रहे। उनकी आवाज़ बड़ी अजीब सी थी, जैसे छोटी सी चिड़िया चीखती है और उसकी आवाज़ तीखी सी होती है, वैसी आवाज़ थी। वो साफ नहीं थी लेकिन कानों को चीर रही थी। हम भागते गए, हम भागते रहे। उस लकड़ी के घर तक पहुंचने के बाद भी हम रुके नहीं। हमारे हाथ में वो डायरी थी, फिर भी हम भागते रहे। हम अब शहर के अंदर आ गए थे और उस जंगल को हम देखते जा रहे थे।
हमारे मन में थोड़ा सा डर था। उस जंगल में दोबारा पैर रखने को मन मान नहीं रहा था, लेकिन थॉमस की कोई जानकारी नहीं मिली थी। हमें इतना पता लग गया था कि थॉमस उस काले घने इलाके की तरफ जाता था और उस भूत से मिलकर आता था। वो तो कहा करता भूत प्रेत होते ही नहीं, और आज अपनी आंखों से हमने देखा था। थॉमस कहाँ गया ये राज अब भी राज ही बना हुआ था और हमारे पास और कोई चारा नहीं था, सिर्फ उसकी डायरी बची थी। जंगल में जाने की हिम्मत नहीं थी तो डायरी को डिकोड करने के बारे में ही हमने सोचा। मैं और सेलिना उसे डिकोड करने की कोशिश करते रहे, लेकिन कुछ पता ही नहीं चल रहा था वो किस भाषा में लिखा गया है, वो क्या बताया गया है। बहुत लंबे लंबे कोड्स, जैसे कुछ नंबर्स और कुछ शब्द, इसी तरह से पूरी डायरी भरी पड़ी थी। उसे समझने में बहुत मुश्किल हो रही थी। हम इंटरनेट पर भी ढूंढते रहे, लेकिन ये भाषा हमें कभी मिली ही नहीं। बस कुछ निशान दिखते जो इस डायरी पर बने होते, वैसे इंटरनेट पर मिलते, लेकिन उससे जुड़ी जानकारी कभी हमें नहीं मिल पाती। शायद इसकी जानकारी कहीं पर हो ही ना। हम कुछ आकार को पहचान पाते जो आधे इस डायरी के ऊपर बने निशानों से मिलते। हर पन्ने को अलग सा बनाया गया था और ये पन्ने कागज़ के ज़रूर थे, लेकिन चमकीला सा कागज़ जिस पर वो किस पेन से लिखता वो भी हमें पता नहीं था। कभी-कभी वो पेन से लिखी लिखावट रंग बदलती और ऊपर एक गोल सा निशान बना होता जो अधूरा सा होता। हम उस निशान को इंटरनेट पर ढूंढ पाए थे और सेलिना ने कहा, ये अधूरा निशान थॉमस क्यों बनाया करता? इस निशान को वो क्या पूरा नहीं कर सकता था? कहीं पर अधूरा एक तरफ का निशान तो कहीं पर दूसरी तरफ का निशान। सेलिना ने कहा, इस निशान को हम पूरा नहीं कर सकते। उसने एक पेन उठाया और उस निशान को पूरा कर दिया और कहा, ये देखो, ये है निशान जो इंटरनेट पर मिल रहा है, लेकिन उसकी जानकारी नहीं मिल रही। उसने बस ये शब्द पूरे किए थे। उस पन्ने पर लिखे शब्द इंग्लिश में जैसे सही हो गए थे। हमने उन अल्फ़ाबेट्स को हिलते हुए देखा, कभी वो एक तरफ हिल रहे थे तो कभी एक तरफ, जैसे अपने आप घूमकर वो सही कतार में आ गए थे और पूरे शब्द पढ़े जा रहे थे। हम उन शब्दों को देखकर हैरान थे। आसानी से पढ़े जाने वाली भाषा में थे वो, और पहले तो ऐसा नहीं था। ये अक्षर अपने आप हिल कैसे सकते हैं जैसे कोई जादू हो, और पाँच मिनट तक वैसा ही रहा। वो अक्षर दोबारा हिले और वैसी ही कतार में लग गए जो हमारी समझ से बाहर थे। हम अब इसे पढ़ नहीं सकते थे, लेकिन ये जान गए थे जो ऊपर निशान बना है, अगर उस अधूरे निशान को पूरा कर दें तो यहाँ सब कुछ पढ़ा जा सकता है।
ये एक जादुई डायरी थी जिसमें वो इसी तरह से लिखता और शब्दों को खुद ब खुद घुमा देता ताकि कोई पढ़ ना पाए, और जब यहाँ निशान को पूरा किया जाता तो शब्द सही हो जाते। मैंने सेलिना को कहा, शब्दों को पूरा करो, दोबारा से इसे पढ़ते हैं। उसने दोबारा वो निशान पूरा किया और शब्द सही हो गए। मैंने उसे नोट कर लिया। जल्दी से मैं उसे लिखता रहा और पढ़ता रहा। उसमें लिखा हुआ था, यहाँ लंदन के कौन सी गली में कहाँ तक जाना है। उस एक पन्ने को हम पढ़ पाए थे, नीचे जैसे मैप सा बना हुआ था। ये तो उस लंदन के बीच वाली सड़क का नक्शा था और यहाँ एक तरफ जाती गली की तरफ इशारा किया गया था। वहाँ दो छड़ियों की बात बताई गई थी जो एक दुकान के बाहर लगी हुई हैं। ये चीज़ क्या है, हमारी समझ से बाहर था, लेकिन हमें इतनी ही जानकारी मिली थी। हम अगले पन्ने में जाना नहीं चाहते थे, पहले इसको सुलझाना चाहते थे। लेकिन सेलिना कहने लगी, सब कुछ पढ़ते हैं, और उसने हर निशान को पूरा किया और उस पन्ने को हम पढ़ते। उसमें हमारे बारे में बताया गया था। वहाँ हमारी कई चीज़ों को अच्छा बताया गया था और कई चीज़ों को बुरा। वो हमारी तारीफ करता दिख रहा था और कई ऐसी चीज़ों के बारे में लिखा था जिसके बारे में हमें कुछ पता ही नहीं। वो लिख रहा था कि वो जंगल में गया, उस रात उसने वहीं पर बिताई। उसने मेरे घर में एक रात बिताई जबकि वो मेरे घर में कभी रहा ही नहीं था। वो ऐसी कई चीज़ें लिख चुका था जो कभी घटी ही नहीं और कई चीज़ों के नाम जो होते ही नहीं। और सब कुछ पढ़ने के बाद अंत में लिखा था, इस तारीख को मैं जाने वाला हूँ, दोबारा यहाँ नहीं आना चाहूँगा, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। और बहुत सारी चीज़ें लिखने के बाद एक डॉट लगाया गया था। वो कहाँ जाने वाला था इसमें नहीं लिखा था, लेकिन पहले पन्ने का वो नक्शा शायद हमें कुछ बता पाए। अगर वो शहर से बाहर कहीं गया ही नहीं तो शहर में ही कहीं छिपकर तो नहीं बैठा, लेकिन क्यों छिपने की ज़रूरत क्यों पड़ी उसे? सेलिना मुझसे कह रही थी हमें वहां पर जाना होगा। छह बज चुके थे और यहाँ अंधेरा होने ही वाला था, लेकिन सेलिना ने कहा साइकिल उठाओ, हमें वहां पर जाना होगा। हम साइकिल उठाकर उसी इलाके में पहुंच गए थे जहां पहुंचने में हमें एक घंटा लगा। यहाँ पर हम उस गली को ढूंढ रहे थे। यहाँ पर ये पुराना इलाका है, कई घरों को छोड़ा जा चुका है। यहाँ पीछे बड़ी सी इमारत में कोई नहीं रहता, पीछे कई खंडहर हैं। यहाँ पीछे से जाने का एक रास्ता है जो जंगल में पहुँचता है और आगे वाली सड़क पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ होती है, काफ़ी ज़्यादा दुकानें हैं जो अब भी भरी पड़ी थी। रेस्टोरेंट है यहाँ पर जहाँ भीड़ लगी हुई थी, लोग खाना खा रहे थे। यहीं पर एक रास्ता दिखाया गया था, उस गली को हम ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। हमें अपने दोस्त को ढूंढना था और हमारे पास बस यही क्लू था। हम उस गली को तो ढूंढ पाए, लेकिन उसके अंदर जाने की हिम्मत नहीं हुई हमारी। ये कोई साधारण सी गली नहीं थी, बल्कि एक नाला था।
यहाँ गंदगी निकल रही थी, उस पानी में हम पैर नहीं रख सकते थे। आखिर इस गली को क्यों दिखाया गया है? यहाँ अंदर तक कोई नहीं जाता, नाले के पास कौन जाना चाहेगा? ये तो सैकड़ों साल पुराना नाला है जो इन घरों के पास से निकलता है और यहाँ से एक आदमी के अंदर जाने का रास्ता है। दो इकट्ठा यहाँ अंदर नहीं घुस सकते, एक के पीछे एक जाना होगा, लेकिन नाले में पैर रखकर कोई क्यों जाना चाहेगा? साइड में एक एक ईंट लगी थी जहां पर पैर रखकर आगे बढ़ा जा सकता था। हमने भी दोनों तरफ पैर रखना शुरू कर दिया। हम उस नाले में आगे बढ़ रहे थे और उस गंदे पानी में हमारा पैर नहीं जा रहा था उन दोनों तरफ लगी ईंटों के कारण, लेकिन आगे बढ़ने में परेशानी हो रही थी। बदबू काफ़ी ज़्यादा आ रही थी और वो भुरभुरी सी ईंटें हमारे हाथ में निशान छोड़ रही थी। रास्ता काफ़ी बड़ा लग रहा था, आगे तक हम जाते रहे और वहाँ आगे तक पहुँचने में परेशानी हो रही थी। काफ़ी ज़्यादा घुमाव आ रहे थे, मोड़ आ रहे थे, लेकिन ये नाला कहाँ तक जाता है हमें इसके बारे में पता नहीं था। कई जगहों से नाला एक तरफ निकल रहा था, यानी वहाँ से गंदगी इसमें मिल रही थी। आगे बढ़ते बढ़ते नाले का पानी कम होता रहा क्योंकि वहाँ ज़्यादा पानी आ नहीं रहा था। काफ़ी आगे पहुंचने के बाद नाले का पानी जैसे ख़त्म हो गया था और सपाट सी गली आ गई थी। गली के नीचे पुरानी सी ईंटें लगी हुई थी। ये ऐसी गली लग रही थी जो यहाँ तक तो बनी थी, लेकिन इसके बाद जैसे इसे नाले में बदल दिया गया हो। यहाँ पर नीचे से ही हम आराम से चल सकते थे और ये थोड़ी बड़ी सी थी। ये पूरे इलाके को बंद किया गया था और ये सबसे पुराना इलाका है, यहाँ पर तो कोई नहीं आता और इस गली के बारे में तो शायद किसी को पता तक नहीं होगा। आसपास के घर काफ़ी ऊंचे थे, नीचे मिट्टी और पुरानी ईंटें नजर आ रही थी। इस तरफ कोई खिड़की तक नहीं थी, नाले की तरफ कोई खिड़की क्यों करना चाहेगा। आगे बढ़ने में थोड़ी परेशानी हो रही थी, लेकिन अब घुमावों में निकलते हुए हम बहुत आगे पहुंच आए थे और उस मैप में जो जगह बताई गई थी उसके बहुत ज़्यादा करीब थे। यहाँ थोड़ा अंधेरा हो चुका था और मैं बार बार सेलिना को कह रहा था, मुझे डर लग रहा है, यहाँ से हमें जल्दी से जाना होगा। लेकिन सेलिना कह रही थी, थॉमस के बारे में यहीं से पता चलेगा, शायद यहाँ कुछ हो, कोई निशानी हो, या यहाँ पर कोई ना कोई ऐसी चीज़ मिल जाए जो थॉमस तक पहुँचा दे, हमें उसे आखिरी बार मिलना होगा। हम अब उस गली के अंत तक पहुंच आए थे और सामने एक लकड़ी का दरवाज़ा था जिस पर कुंडा लगा हुआ था। वहाँ आसपास और कुछ नहीं था, कुछ ईंटें बाहर की तरफ निकली हुई थी। दरवाज़ा लकड़ी का पुराना सा था जिस पर काई तक जमी हुई थी। वो शायद गलने सा लगा था, लेकिन फिर भी सही सलामत दिख रहा था।
हमें नहीं पता उस दरवाजे के पीछे क्या है, लेकिन वो किसी घर का दरवाज़ा नहीं बल्कि नीचे जाने का रास्ता लग रहा था। कहाँ जाता होगा ये दरवाज़ा? क्या सामने वाले घर से पीछे को निकलने का रास्ता होगा ये? सामने से इस तरफ कहाँ तक जाया जा सकता है, हम कहाँ पर हैं हमें पता ही नहीं था। लेकिन उस दरवाजे को हमें खोलना था और सेलिना ने एक झटके से उस दरवाजे को खोल दिया, मुझे सोचने का समय तक नहीं दिया। दरवाज़ा खुला, सामने एक टूटा हुआ कमरा था जिसमें बहुत सारा सामान पड़ा था और बहुत सारी मिट्टी पड़ी थी। वहाँ और कुछ नहीं था और देखने में ही लग रहा था वहाँ सालों से कोई नहीं आया होगा। छत से पानी टपक रहा था, ज़रूर ही बारिश का पानी ऊपर से नीचे तक पहुंच आया होगा। उसके सिवा यहाँ और कुछ नहीं। टूटा फूटा कुछ सामान जो पुराना हो चुका था, वहाँ बस मिट्टी के कुछ खिलौने पड़े थे और कुछ नहीं। कुछ किताबें जो गल चुकी थी और कुछ छोटे छोटे कंचे पड़े थे। सब कुछ मिट्टी के नीचे जैसे दबा सा पड़ा था। इसे देखकर हम दोनों निराश थे और हमें पता नहीं था अब क्या करना है। लेकिन मायूस हमने उस दरवाजे को बंद कर दिया। सेलिना ने कहा, अब हमारे लिए कोई उम्मीद नहीं है, यहाँ पर तो कुछ नहीं है। यहाँ पर तो हमने जब पैर रखा तो पैरों के निशान बने, यानी कोई यहाँ सालों से आया ही नहीं। यहाँ पर वो नहीं आए होंगे। ज़रूर ये नक्शा उसने वैसे ही बना दिया होगा, या यहाँ पर वो एक बार आया होगा और इसे गुप्त जगह बताकर नक्शा बना दिया गया होगा। उसके सिवा इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं लगती। लेकिन मैंने उसे कहा, नहीं, उसने कहा था यहाँ आने के बाद दो छड़ियों को, ये जो छेद बने हुए हैं ना, इसमें डालना है, उसके बाद दरवाज़ा खुलेगा। लेकिन दरवाज़ा तो आसानी से खुल गया ना, तो इन छड़ियों को यहाँ डालने की कोई ज़रूरत थी ही नहीं। उसने तो ऐसा ही बताया था। सेलिना भी मायूस थी और मैं भी मायूस, और मैंने तभी कहा, चलो वो छड़ियाँ लेकर आते हैं ना, देखते हैं उसके बाद क्या होता है, शायद अंदर से कोई और दरवाज़ा निकल आए, कोई तो हिंट मिलेगा ना, पूरा करके देखते हैं। सेलिना मायूस थी, वो वहां से जाना चाहती थी, अंधेरा घिर चुका था, लेकिन मैं फिर भी पूरी कोशिश करना चाहता था। सेलिना को मायूस नहीं देख सकता था, सिर्फ वही दोस्त बची थी मेरी। थॉमस कहीं जा चुका था जिसे ढूंढने की कवायद लग चुकी थी, लेकिन वो मिल नहीं रहा था। हम अब उसी जगह पर पहुंच गए थे जहां पर उस छड़ियों के बारे में बताया गया था। मैंने ध्यान से देखा, सामने वो फूलों की दुकान थी जिसके पीछे वो काफ़ी सारी छड़ियां पड़ी थी। उन छड़ियों का इस्तेमाल क्या होगा मुझे नहीं पता था, लेकिन उन दो छड़ियों को लेकर आना था।
वो छड़ियाँ तो दिख रही थी, लेकिन वो बूढ़ा सा आदमी भी कमज़ोर सा नज़र आ रहा था जो उसे बेच रहा था। वो तो फूलों को बेच रहा होगा, इन छड़ियों को क्यों रख कर बैठा है? और नीचे उस दीवार पर वो दो छड़ियाँ लगी हुई थी। हमने जैसे ही उसके पास पहुंचकर उसे पकड़ने की कोशिश की, उस बूढ़े आदमी ने कहा, ये तुम्हारे लिए नहीं है, तुम ये फूल ले सकते हो, इन पर फूल झड़ चुके हैं, इन्हें बाद में जोड़ा जाएगा। हमने उस बूढ़े आदमी से कहा, नहीं, हमें फूल नहीं चाहिए, हमें छड़ी ही चाहिए। तो बूढ़ा आदमी अजीब सी नज़र से हमारी तरफ देखने लगा। उसके बाद उसकी नज़र इधर उधर गई जैसे कोई हमें देख ना रहा हो। नीचे से उसने हमें दो छड़ियां पकड़ा दी और कहा, हाँ ले जा सकते हो। बस इतनी बात हुई जैसे वो इन छड़ियों को बेच रहा था और ख़ास लोगों को ही बेच रहा था। हमें नहीं पता था इसका मतलब क्या है, लेकिन हमारे हाथ में छड़ियां आ गई। पीछे से वो कुछ आवाज़ें ज़रूर लगा रहा था, हम पीछे मुड़े ही नहीं। हमने साइकिल तेज़ भगाई और हम वहाँ से निकल आए। अब काफ़ी ज़्यादा अंधेरा हो गया था और हमें वहाँ जाने से थोड़ा सा डर लग रहा था। ऐसा ही हुआ हमारे साथ वहाँ उस नाले में भी। जब हमने पहला कदम रखा, हमें लगा जैसे ईंटों से पानी निकल रहा हो, जैसे काफ़ी बारिश के बाद ईंटें पानी छोड़ने लगती हैं, वैसा पानी निकल रहा था वहाँ से। लेकिन उसके बाद जब हमारी नज़र नीचे की तरफ उस नाले के पानी पर पड़ी तो हमारे लिए हैरानी हो गई। वो पानी पीछे की तरफ बह रहा था जैसे ऊंचाई की तरफ जा रहा हो। मुझे उस पानी को देखकर काफ़ी डर सा लगा, लेकिन फिर भी उन ईंटों पर पैर रखते हुए हमें आगे बढ़ना ही था। हम आगे बढ़ रहे थे उसी धारा में जहां पर वो नाले का पानी जा रहा था। पहली बार उल्टा चलता हुआ पानी देखा था जो ऊंचाई की तरफ जा रहा था। हम आगे बढ़ते रहे और वहां दीवारों से आवाज़ें आ रही थी, जैसे काफ़ी भीड़ थी उन दीवारों के पीछे। ये दीवारें कैसे घरों की थी, क्या ये घर ही हैं या रेस्टोरेंट है? आसपास से आवाज़ें आ रही थी जैसे लोग वहां पर बातें कर रहे हो। वो ईंटें भी थोड़ी थोड़ी नम हो गई थी और उन पर हाथ रखते ही हमारे हाथ फिसल रहे थे। हम तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ने लगे। अंधेरा काफ़ी ज़्यादा था और हाथ में सिर्फ मेरे ही टॉर्च थी जो मैं आगे को मारता जा रहा था। उसके बाद वहाँ आवाज़ें बिल्कुल बंद हो गई और हम उस गली तक पहुँच आए। वहाँ से हमने भागना शुरू कर दिया क्योंकि हम ज़्यादा देर नहीं लगाना चाहते थे। हम बस अपनी आखिरी कोशिश करना चाहते थे जो आज हो सकती थी। हम भागकर उस दरवाजे तक पहुँच ही आए और दोनों तरफ बने उस छेद में लकड़ियों को डाला वहाँ कुछ नहीं हुआ। हमें लगा था लकड़ियों को वहाँ पर डालेंगे, उसके बाद कोई कुछ आवाज़ आएगी, पीछे का दरवाज़ा खुलेगा, और हमने जैसे ही सामने वाला दरवाज़ा खोला उसके पीछे वो कमरा नहीं था, एक और गली थी। यहाँ पर गली कब से आ गई? हम तो यहाँ पर पहले भी आकर गए थे, यहाँ पर तो कमरा था ना, वो मिट्टी से भरा हुआ, लेकिन ये गली कैसे बन गई? उसके बाद फिर से हमने दरवाज़ा बंद किया, उन लकड़ियों को बाहर निकाला और दरवाज़ा खोला तो सामने वो कमरा था। हमारे होश उड़ चुके थे। उस लकड़ियों को उन छेदों में डालने के बाद ये दरवाज़ा पीछे कमरे को नहीं बल्कि उस गली तक पहुंचाने लगता। कैसे? जैसे जादुई सा दरवाज़ा था वो। ऐसी गली में कोई नहीं आता होगा और इस चीज़ के बारे में तो किसी को पता तक नहीं होगा। हमने अब दोबारा उन लकड़ियों को उन छेद में डाला और दोबारा से उस दरवाजे को खोला तो हमारे सामने गली आ चुकी थी। बिल्कुल हमारी इस गली जैसी ही, यानी यहाँ से आगे जाने का एक रास्ता था और हम वहाँ पर चल पड़े थे। दरवाजे को वैसा ही खुला छोड़ दिया था। हमें नहीं पता था यहाँ से वापस आने का रास्ता हमें ऐसा ही मिलेगा या नहीं, लेकिन फिर भी हम आगे बढ़ चुके थे। हमें ऐसा रोमांचक सफ़र पसंद आता है और जादुई दरवाज़ा पहली बार हमने देखा था। हम उस गली में आगे बढ़ते गए, कई घुमाव आए, कई मोड़ आए और हम उस गली से बाहर आ गए। लेकिन ये इलाका हमारे लंदन शहर का नहीं था। बाहर भीड़ लगी हुई थी, दुकानें खुली थी, वहाँ लोग दुकानों पर बैठे खाना खा रहे थे और वो खाना काफ़ी अजीब सा था, जैसे कागज़ से रखे हुए थे। वहाँ फल भी काफ़ी अलग से दिख रहे थे, लोग भी अलग थे, कपड़े भी अलग थे, पुरानी पुरानी गाड़ियाँ चल रही थी सड़क पर और इसे देखकर हम हैरान थे, हम कौन से इलाके में आ गए हैं। हमारे कदम आगे की तरफ बढ़े तो जैसे सब कुछ अजीब सा, वहाँ पर हमने परछाइयाँ उड़ती हुई देखी। दीवारों पर परछाइयाँ तो दिख रही थी लेकिन कोई नज़र नहीं आ रहा था। वहाँ पुराने से बल्ब लगे हुए थे, सड़कों पर भी पुरानी पुरानी चीज़ें रखी हुई थी, लोग अखबारें रात के समय बेच रहे थे। हम उसे देखते जा रहे थे और आगे बढ़ते जा रहे थे। हम कई गलियों तक आगे गए। हम ये पहचानने की कोशिश कर रहे थे कि ये लंदन का कौन सा इलाका है, लेकिन ऐसा कोई इलाका इससे पहले कभी हमने देखा ही नहीं था। बहुत आगे तक बढ़ आए थे हम और यहाँ भी इलाका बदला हुआ ही था। यहाँ बिल्डिंग्स भी पुरानी सी लग रही थी, लेकिन बहुत सारी चीज़ें नई थी।
यहाँ सड़कें भी काले रंग की थी जिन पर बहुत सारी पीले रंग की लाइंस लगाई गई थी। ऐसी लाइंस सड़कों पर नहीं होती जैसी हम यहाँ पर देख रहे थे। हम किसी को हम पर शक होने नहीं दे सकते थे, इसलिए हमने नजरें नीचे झुकाई हुई थी। कई लोग हमारे पास आते और हमसे पूछने की कोशिश तो करते, हम किसी का जवाब नहीं देते और आगे की तरफ भाग लेते। उन्हें शक भी नहीं होने देते। भीड़ में हम गुम होकर आगे बढ़ रहे थे और हम पहचानने की कोशिश कर रहे थे कोई तो हमें जानने वाला मिल जाए। इस गली में हमारे शहर के कोई ना कोई लोग तो आते होंगे, लेकिन पहचान वाला कोई नहीं। और काफ़ी आगे बढ़ने के बाद वहाँ अजीब से बड़े जानवर देखे हमने। वहाँ घोड़े भी देखे हमने जिनकी आठ आठ टांगे थी। छोटे छोटे जानवर लोग घुमा रहे थे, लेकिन वो कुत्ते नहीं थे। ऐसे जानवरों की तस्वीरें तक नहीं देखी हमने कभी। हमें वहाँ कोई पहचान वाला नहीं दिखा, सिर्फ एक बच्चा दिखा जिसे हम जानते थे, वो था थॉमस। सामने उस गली के अंदर की तरफ चला जा रहा था। हमने दूर से उसे पहचान लिया था, लेकिन हम आवाज़ लगाकर उससे बात नहीं करना चाहते थे, सिर्फ उसके पास जाना चाहते थे। हम भागे उस गली की तरफ और जब हम उस गली में घुसे वहां पर थॉमस मौजूद नहीं था। सामने दीवार थी जो बंद थी, फिर भी यहाँ बंद दीवार के सामने थॉमस नहीं था। गली में जाने का और कोई रास्ता नहीं था। कहाँ गया वो? गली में घुसा और गायब सा हो गया। हमने उसे देखा था तो हम उस गली के अंत तक गए, उस दीवार के पास गए और हमने जब उस दीवार को हाथ लगाया, एक एक ईंट नीचे की तरफ होनी शुरू हो गई और वो दीवार हट चुकी थी और वहां एक गली आ चुकी थी। वहां जैसे ही वो दीवार हटी, सामने हमें थॉमस चलकर जाता हुआ नजर आया और हम भागकर उसके पीछे पहुंच गए और हमने हाथ जब उसकी पीठ पर रखा, वो तेजी से मुड़ा, लेकिन मुड़ने के साथ ही वो हमें देखकर खुश नहीं बल्कि डरा हुआ था। उसके सर पर पसीने आ चुके थे और वो घबरा चुका था। हमने उसे गले लगा लिया, लेकिन उसने हमें धक्का दिया और कहने लगा, तुम यहां क्या कर रहे हो? तुम्हें यहां आने का रास्ता किसने बता दिया? तुम कर क्या रहे हो? क्या तुम मरना चाहते हो? वो हमें खींचता हुआ एक मकान के पीछे ले गया और वहां पर हमसे बात करने लगा। वो काफी गुस्सा नजर आ रहा था और उसने कहा, तुम यहां अंदर तक कैसे चले आए? तुम्हें यहां आने का रास्ता कैसे मिला? तो सेलिना ने कहा, तुम्हारी उस डायरी से। उसके बाद थॉमस ने कहा, तुम्हें वो डायरी पढ़ना कैसे आ गई? तुमने कैसे उसे डिकोड कर लिया? क्या तुम्हें वो शब्द समझ में आते हैं? उसके बाद सेलिना ने कहा कि वो चिन्ह, वो अधूरा चिन्ह पूरा करने के बाद वो अक्षर सीधा हो जाते हैं, हम जान गए थे। हमने पूरा पढ़ा और वो नक्शा यहीं गली तक आता था। उस गली के पार आने का रास्ता भी तुमने उन दो छड़ियों के जरिए बताया था। उसके बाद थॉमस ने अपने सर पर हाथ मारा और उसने कहा, मैंने तो पहले उसे नोट किया था ताकि मैं भूल ना जाऊं। मेरी एक गलती थी। हमें बताया जाता है इस चीज़ को नोट नहीं करना है, मैं वो गलती कर चुका हूं। तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए, जल्दी से वापस चले जाओ और इस सबको भूल जाओ, यहाँ आने की गलती मत करना। मैंने थॉमस से पूछा, आखिर क्यों? ये कौन सी जगह है जो लंदन में मौजूद है और यहाँ आने का रास्ता कहीं और से मौजूद है या नहीं, या इस गली से आना पड़ता है? तो थॉमस ने कहा, मौजूद तो हैं कई रास्ते, लेकिन वहाँ से निकलने का तरीका किसी को पता नहीं होता। ये जगह लंदन में ही मौजूद है, लेकिन कोई यहाँ आ नहीं सकता क्योंकि ये जगह कहीं से दिखाई नहीं देगी, ना ऊपर से ना नीचे से। सिर्फ इस आयाम में पहुंचने के बाद ये नजर आती है। मैंने थॉमस से पूछा, आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? अगर ये जगह लंदन में मौजूद है, कोई यहाँ पर पहुंच क्यों नहीं सकता और ये गली कैसे गायब हो जाती है? तो थॉमस ने कहा तो थॉमस ने कहा अंतरिक्ष में बहुत बड़ा फैलाव है और उसके ज़रिए छोटी जगह में भी बड़ी जगह को बसाया जा सकता है। इंसान आमतौर पर इसे समझ नहीं पाते और जो इस जगह पर आते हैं वो यहीं बसते हैं। दो दुनिया बनी हुई हैं, एक जिन्हें इन सब के बारे में पता है और दूसरे वो जो साधारण हैं तुम्हारी तरह, वो उस दुनिया में रहते हैं। हम यहाँ तक आते हैं। मैं कुछ समय के लिए वहाँ पढ़ने के लिए गया हुआ था, लेकिन जब मैं यहाँ वापस आया हूँ तो तुम मेरे साथ क्यों आ गए? तुम पागल हो। अगर किसी को पता चला कि वहाँ से लोग यहाँ आना शुरू हो गए हैं तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो सकती है। थॉमस बहुत ज़्यादा परेशान था और उसने सर पर हाथ रख लिया था, लेकिन हमें उस पर दया आ गई तो मैंने उससे कहा कि हम वापस चले जाएंगे, दोबारा यहाँ नहीं आएंगे, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, हम नहीं आएंगे वापस। तो थॉमस ने कहा, तुम वापस जाओगे कैसे? यहाँ से वापस जाना इतना आसान नहीं होता, यहाँ आना ही आसान होता है। तुमने ऐसी बड़ी गलती क्यों कर दी? तुम उस गली से वापस नहीं जा पाओगे, यहाँ गलियां बदलती रहती हैं, तुम समझ ही नहीं पाओगे। और अगर तुम समझ गए तो यहाँ से छड़ियाँ खरीदना सबसे मुश्किल होता है। वो चाबियाँ होती हैं उन दरवाज़ों की जो आसानी से नहीं मिलती। dusri duniya में वहाँ लोग रखे हुए हैं जो दुकानों पर काम करते हैं, छड़ियों को बेचते हैं। यहाँ छड़ियाँ बेची नहीं जाती। यहाँ से बाहर जाना मुश्किल है, यहाँ अंदर आना आसान होता है। तो मैंने उससे कहा, उस घने जंगल में भी हम गए थे तुम्हें ढूंढने के लिए, वहां पर भी एक भूत नजर आया था। तुम तो कहा करते थे कि भूत नहीं होते, तो थॉमस ने कहा, नहीं होते, तुम्हारी दुनिया में उन्हें इतनी आसानी से ढूंढा नहीं जा सकता। वो भूत नहीं, वो अर्ध पिशाच है जो वहां पर फंसा हुआ है, वो इस दुनिया में आना नहीं चाहता। मरने के बाद लोग इस दुनिया में तो आ जाते हैं। ये समानांतर दुनिया की तरह ही है। अंतरिक्ष के फैलाव के कारण छोटी जगह में बड़ी जगह को बनाया गया है, इसीलिए वो यहाँ पर आ जाते हैं, बाहर नहीं जा पाते। यहीं से भूत प्रेत नजर आते हैं और बाहर तुम्हें ऐसी ऐसी चीज़ें दिखेंगी जो तुम्हें मार भी सकती हैं, इसलिए ध्यान रखना। तुम्हें तो ज़्यादा चीज़ों के बारे में पता भी नहीं, मुझे भी नहीं पता है, लेकिन तुम्हें वापस जाना होगा और वापस जाने का रास्ता आसान नहीं। अगर किसी को तुम्हारे बारे में पता चला तो तुम यहीं पर मरोगे, वापस नहीं पहुंच पाओगे। इसके बाद वहां बड़ी सी इमारत थी जहां थॉमस हमें ले गया। उस इमारत की तीसरी मंजिल पर वो हमें ले गया था। ये इमारत ज़्यादा चौड़ी नहीं थी, लेकिन उस पुरानी लिफ्ट से जब हम तीसरी मंजिल पर पहुंचे, लिफ्ट खुली तो सामने बहुत बड़ा मैदान था। ये फुटबॉल का मैदान लग रहा था जहां पर कुछ ही लोग थे। यहाँ खाली सा माहौल था और यहाँ पर थॉमस हमें ले आया था। मैं तो देखकर हैरान था, आखिर तीसरी मंजिल पर लिफ्ट से आए और छोटी सी बिल्डिंग में इतना बड़ा विशाल मैदान कैसे हो सकता है, आखिर ये कैसे संभव है? तो थॉमस ने कहा, बहुत चीज़ें हैं यहाँ पर जो तुम्हारे समझ में नहीं आएंगी, तुम्हें यहाँ पर रहना होगा एक दिन, उसके बाद कोई रास्ता ढूंढेंगे यहाँ से निकलने का, और किसी को कुछ बताना नहीं, बस चुप रहना। यहाँ पर चुप रहना आसान है और बोलना बहुत खतरनाक होता है। हम यहाँ तक आ तो गए हैं और बाहर जाने का तरीका हमें नहीं पता। क्या थॉमस हमें बाहर ले जा पाएगा? और ये दुनिया क्या है, कैसे काम करती है, और यहाँ से निकलने का रास्ता कैसा होगा? दोस्तों, आगे आने वाले एपिसोड बहुत ही रोमांचक होने वाले हैं। हमारे साथ जुड़े रहना, क्योंकि आपको इस कहानी का अंत ज़रूर देखना होगा जो आपने सोचा तक नहीं होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए डरते रहें।